हेलो दोस्तो स्वागत है आपका आपी के यूट्यूब चैनल स्टोक मार्किट अपडेट्स में जो भी साथ ही हमारे इस चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन को प्रेस करके ओल सेलेक्ट कर ले ताकि हमारी हर इंपोर्टेंट वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके दोस्तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे स्टोक के बारे में जो हमने आपको बहुत छोटे लेवल्स पर दिलाया था और वहां से वो जो स्टोक है वो डबल से जादा उसमें रेली हमें देखने क को मिल चुकी है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं जी 500 रुपे का ये स्टोक है कंपनी का नाम है रामा स्टील ट्यूब्स लिमिटेड देखे दोस्तों आज के दिन अगर इसकी परफोर्मेंस देखें तो आप देख सकते हैं कितनी शांदार तेजी स्टोक में आज आज ही आपको बता दूँ इसने फ्रेश 52 वी खाई 504 का आज ही के दिन इसने लगाया है और ये स्टोक 220-230 के लावल्स पर होते थे जब हमने अपने इस चैनल के माद्यम से इस स्टोक को रेकमेंड किया था और वहां से आप देख सकते हैं कितने लगबग दुगुना ये करीब ये स्टोक वहां से हो चुका है अभी इस टोक की अगर मैं पिछले 6 महीने के परफॉर्मेंस पर देखूं तो आप देख सकते हैं 6 महीने में शांदार 46% के रिटण girls है एक साल में 96% के रिटण्स है वहीं 5 साल की बात करूं तो आप देख सकते हैं कितने शांदार 304% के रिटरंस इसने अपने निवेशकों को दिये हैं अब दोस्तों आज का दिन इस टोक के लिए क्यों इतना खास था तो आज के दिन क्या था आज इन्होंने अपने Q1 के नंबर जो है वो अपडेट दी है इसके अलावा इन्होंने आज जो स्टोक सप्लिट है उसकी नहीं है उसी का result है कि stoke में भी भ्यंकर तेजी हमें देखने को मिली है तो चलिए दोस्तों अब directly मैं आपको numbers पर लेकर चलता हूं जी यहां आप देख सकते हैं 12 अगस्त आज के दिन ये notice अभी आया है इसमें आप देख सकते हैं कि जो company है उसने सबसे पहले तो आप ये देख सकते हैं 26 अगस्त दोस्तों ध्यान से देखिएगा 26 अगस्त उन्होंने record date fix की गई है to आप देख सकते हैं for determining eligibility of members for the purpose of subdivision of equity share of the company from face value of 5 each fully paid to face value of 1 means 5 is to 1 1 is to 5 का इनोंने 1 is to 5 का जो है इनोंने यहां पर stock split दिया है means एक के बदले 5 share मिलेंगे और इसकी record date जो है वो 26 अगस्त 26 अगस्त को इसकी record date को fix किया गया है means अगर आपके पास तब तक इस company के stock होते हैं तो आपको भी ये जो subdivision हुआ है उसका benefit मिलेगा इसके अलावा इनोंने जो Mr. Kapil दता थे जो इनके company secretary थे उनका resignation accept हो गय और उनकी जंगा Mr. Arpit Suri आप देख सकते हैं उनको company secretary और जो compliance officer है वो उन्होंने नियुक्त किया है अब दोस्तों हम चलते हैं company के numbers की तरफ क्योंकि काफी important ये company के numbers बहुत कुछ बया करते हैं तो यहां आप देख सकते हैं सबसे पहले दोस्तों यहां जो quantities हैं यह आप देख सकते हैं यह lakhs में दी गई हैं अब दोस्तों मैं बात करूंगा सबसे पहले इस company की हम income के बारे में देखते हैं इस quarter में company की income 24,362 lakhs रही है जो की पिछले quarter में 25,097 थी means quarter on quarter basis पर हलकी सी गिरावट यहां income में हमें देखने को मिल रही है बट वहीं अगर मैं year on year comparison देखूं तो आप देख सकते हैं 14,257 का 24,362 में बहुत बड़ी जंप जो है revenue में company के income में हमें यहां आती हुई दिखाई दे रही है उसके बाद दोस्तों मैं बात करूं company के खर्चों पर क्योंकि खर्चे काफी ज़्यादा अभी जो यह quarter है इस पर महंगाई की मार बहुत पड़ र रही है खर्चे की बात करें तो इस quarter में 23,853 lakhs के इनों ने खर्चे किये हैं जो की पिछले quarter में 23,933 थे तो थोड़े से means एक अगर बात करें तो एक जैसे ही flat से खर्च यहां देखने को मिल रहे हैं last year तो यहां पर 13,425 lakhs के यहां पर खर्च थे उसके बाद आपको पता ह इनकम माइनस expenditure, profit या loss आएगा तो finally company जहां पर जो profit है before exceptional items and taxes के अलावा 501 का हुआ है जो की पिछले quarter में 1038 था और last year 888 था उसके बाद आपको पता है tax होगा, adjustments होगी तो profit for the period अगर मैं बात करूँ profit for the period तो इस quarter में 423 lakhs का company को profit हुआ है जो की last quarter में 740 था और last year जो है 709 था तो आप देख सकते हैं बहुत बड़ी गिरावट जो है company के profit में हमें यहां देखने को मिली है, महंगाई की वजए से company के जो खर्चे हैं वो हमें बढ़ते हुए यहां पर सीधे सीधे साब तोर प दोस्तो अगर मैं EPS earning per share की form में देखें तो आप यहां भी देख सकते हैं 2.89 का earning per share आया है जो की 4.42 था for last year 4.18 था तो दोस्तो overall अगर conclusion की बात करें तो company का revenue तो means पिछले साल के मुकाबले में लगबग 80% तक अप हुआ है बट अगर मैं profit की बात करूँ तो बढ़ते हुए जो expenses हैं उनकी वज़े से जो company है उसका profit जो है वो हमें decline होता हुआ नजर आया है तो दोस्तो ये हमने numbers की बात कर ली इसके अलावा ये चीजे चलती रहती हैं numbers उपर नेचे होते रहते हैं इसके अलावा अच्छी खबर ये है कि company ने finally 26 अगस्त को record date fix कर दिया है अब मैं आ आपको एक और important जो data है वो आपको share करना चाहूंगा जी ये देखिए वो data है share holding pattern आप यहां देख सकते हैं कि कितना शांदार तरीके से promoters ने इस stock में अपनी holding बढ़ाई है 62 से 70.4 means जबरदस्थ holding बढ़ाई है F20 की holding इस quarter में देखिए कितनी शांदार तरीके से holding बढ़ी है कुई public की holding यहां कम होते हुए सिधे सिधे दिखाई दे रही है तो दोस्तों ये आज की वीडियो में काफी important update मुझे आप सभी को देना था profit जरूर company का decline हुआ है बट company की जो sales है वो पिछले quarter के means year on year basis पर देखे तो company की sales में अच्छा खासा उच्छाल यहां देखने को मिल है और आज ही company ने अपना 52 week high जो है वो अचीव किया है और स्टोक जो डिवीजन है उसकी record date जो है 26 अगस्ट जो कमपनी ने अनौस की है तो दोस्तों यह important updates थी rama steel tube shares के लिए अगर आपको update अच्छी लगी हो तो वीडियो को like कीजे चैनल को subscribe कीजिए मिलते हैं आगली